नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube चैनल AgroDarpan पर। AgroDarpan पर आज के इस खास वीडियो में आप देख रहे हैं Kankeda ki Bel. और Kankeda की बेल जो राजस्थान के पश्चिमी इलाके में बरसात के दिनों में उगने वाली ये बेल है और खेत की मेड़ पर जहाँ बाड़े होती है वहाँ पर इस तरह की बेलें बरसात के दिनों में छाई रहती है और उस पर कंकेड़ा लगते हैं। कंकेड़ा है, इसकी सब्जी बनाई जाती है और सब्जी इसकी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। बरसात के दिनों में जब ये बेलें उगती है तब इसके कच्चे कच्चे कंकेड़ा होते हैं, उसकी सब्जी बनाई जाती है। पकने के बाद में इसकी सब्जी उतनी स्वादिष्ट नहीं रहती है जितनी कच्ची, कच्चे कंकेड़ा की सब्जी होती है। वीडियो में आप देख रहे हैं यहाँ पर ये कंकेड़ा के फूल है और ये बेल है। इस तरह खेत की ये मेड़ है जहाँ पर बाड़ लगी हुई है, उस बाड़ पर ये बेल पूरी तरह से छाई हुई है और यहाँ पर ये इस तरह कंकेड़ा लगे हुए हैं। जैसे ये कंकेड़ा देखिए, इस तरह के कंकेड़ा होते हैं, इनकी सब्जी बनाई जाती है और सब्जी इनकी बड़ी स्वादिष्ट होती है और ये जैसे हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही लाभप्रद होती है। तरह तरह के रोगों से इस सब्जी का सब्जी खाने से मतलब ख़त्म होते हैं रोग। जैसे इसके ऊपर जैसा करेला होता है उसी तरह से रोएदार ये कंकेड़ा है और इसी तरह के कंकेड़ा होते हैं। पकने पर इसमें बीज पड़ जाते हैं, वो बीज लाल रंग के होते हैं, तब इसकी सब्जी उतनी स्वादिष्ट नहीं रह पाती है। जैसे वीडियो में देखिए ये कंकेड़ा है, अभी इसके जो बीज है ये इस तरह के बीज है, लेकिन अभी ये पूरी तरह से पका नहीं है। पकते ही ये अंदर से लाल हो जाएगा और इसके बीज भी लाल होने लगेंगे। तो इस तरह लाल बीज होने के बाद में इसकी सब्जी नहीं बनाई जाती है और इसकी सब्जी डायबिटीज़ के रोगियों के लिए एक वरदान के रूप में है, क्योंकि ये इसका थोड़ा सा स्वाद है वो खारापन लिए हुए होता है, कड़वा होता है। कड़वा स्वाद जैसे करेले का होता है उसी तरह होता है। ये करेले की एक प्रजाति है, jangli karela इसको कह सकते हैं आप। ये राजस्थान में है और इस राजस्थान के अलावा कई जगह पर इसकी बेलें पाई जाती है। अलग अलग तरह अलग अलग जगह पर अलग अलग इसको नामों से जाना जाता है। अब जैसे देखिए ये खेत की मेड़ है और मेड़ पर ये बाड़ लगी हुई है। इस बाड़ पर किस तरह ये Kankeda की बेल छाई हुई है पूरी मेड़ पर, इसी तरह ये बरसात के दिनों में बेलें छाई रहती है और खूब कंकेड़ा लगते हैं। आजकल बाज़ार में जहाँ शुद्ध सब्जियाँ मिलना बहुत ही मुश्किल हो गया है, उसी समय अगर इस तरह की ये सब्जियाँ होती है तो हर कोई इसको पसंद करता है और इसके औषधीय गुणों को देखकर तो हर कोई ये सब्जी खाना चाहता है। ये कई तरह के औषधीय गुणों से भरपूर होती है और सभी के लिए ये स्वास्थ्यवर्धक है। तो किसान भाई है या चाहे कोई भी है, इस सब्जी को बहुत ही पसंद करते हैं। ये सब्जी अगर आपके जैसे कहीं पर नहीं मिल रही है तो आप इसको बाज़ार से ख़रीद भी सकते हैं और कहीं से मंगवा भी सकते हैं। तो कई जने इसको सब्जी को बेचते भी है। ये वैसे सब्जी है वो बेलों पर लगती है और ये बेलें हर किसी के खेत की मेड़ पर लग जाती है, तो ये ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन किसी किसी के जैसे शहर में रहते हैं उन लोगों के लिए ये जैसे बाज़ार में सब्ज़ी मिल जाती है और वहाँ से ख़रीद कर आप सब्ज़ी इसकी बना सकते हैं।
अब अगर आपको कंकेड़ा की सब्जी बनानी नहीं आती है तो जिस तरह करेले की सब्जी बनाई जाती है उसी तरह ये कंकेड़ा की सब्जी भी बनाई जाती है। और फिर भी आप नहीं बनाना जानते हैं तो आपके लिए कई तरह के वीडियो यूट्यूब पर मिल जाएंगे, वहाँ से देख करके आप बना सकते हैं। और राजस्थानी भाषा में भी कई वीडियो है, वहाँ पर भी आप देख करके और ये सब्ज़ी बनाना सीख सकते हैं। कंकेड़ा की सब्जी आप सर्च करेंगे तो वहाँ आपको मिल जाएगी, कंकेड़ा की सब्जी है ये। कई जगह इसको कंटोला के नाम से भी जाना जाता है। तो अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग जगह इसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। और ये है कंकेड़ा या कंटोला कुछ भी है, बड़ा स्वादिष्ट है, इसका साग बनता है। अब जैसे ये बेर की झाड़ी है, बेर की झाड़ी पर इस तरह ये कंकेड़ा की बेल छाई हुई है। तो जैसे यहाँ पर कई नाडी तालाब का अंगोर है, वहाँ पर भी इस तरह की बेलें छाई रहती है। तो आप वहाँ से भी इसको आसानी से तोड़ करके इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। और इसके जो फूल है वो पीले पीले रंग के आते हैं, आप देख रहे हैं वैसे वीडियो में। यहाँ पर ये अभी जैसे ये फूल है, फूल बन करके छोटा सा कंकेड़ा बना है, इसी तरह के कंकेड़े बनते हैं। और कई बार जैसे बरसात तो होती है तो उस समय ये खूब सारे लगते हैं और हर कोई के आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। यहाँ पर देखिए इसी तरह ये कंकेड़ा की बेलें छाई रहती है। ये खेत की मेड़ है और इधर ये नाडी तालाब का अंगोर है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अंगोर के आसपास जैसे कोई मेड़ है वहाँ पर ये इस तरह के मिल जाते हैं। यहाँ पर पास ही भेड़े चराने वाले भी गडरिया भी है यहाँ पर। तो इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।